हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सूरज कुमार तिवारी, आपको स्वागत है जय हो फैंटेसी चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं वीवो प्रो कबड्डी का सीजन नाइन का मैच का बारे में, gujarat giants vs patna pirates का मैच के बारे में। ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट मैच है दोस्तों, क्योंकि गुजरात का कोच पटना पायरेट्स का पिछले साल तक कोच था दोस्तों। अब देखते हैं कौन जीतता है इस मैच में। मैच स्टार्ट होने में अभी भी 24 आवर्स हैं। इंडिया का टाइम का अनुसार देखा जाए तो एक कल रात को साढ़े सात बजे को मैच स्टार्ट होगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन है। अगर बाय मिस्टेक डिस्क्रिप्शन से मेरा टेलीग्राम चैनल शो नहीं होता तो आप टेलीग्राम में जाके इस तरह सर्च करने से मेरा टेलीग्राम चैनल शो हो जाएगा, एट the rate जय हो फैंटेसी। कुछ बंदे ने मेरा टेलीग्राम चैनल का नाम से फेक अकाउंट बनाया है दोस्तों, आप उसमें भूल से भी ज्वाइन मत करना। आपको ये फेक टीम देगा, ये फेक अकाउंट भी है जिसमें 585 सब्सक्राइबर्स दिखाई दे रहे हैं, उसमें ज्वाइन करना दोस्तों। इस दोनों अकाउंट में आप भूल से भी ज्वाइन मत करना, आपको ये फेक टीम देगा। इसी तरह मैं आपको फाइनल टीम दूंगा लाइनअप अनाउंस होने के बाद, जो मैं आपको टीम दूंगा head to head three spot, four spot और फाइव स्पॉट्स में ट्राई करने से आप हंड्रेड परसेंट विन होंगे। अब तक आप जितने लॉसेस हुए वो मेरा टेलीग्राम चैनल कवर कर देगा, इसीलिए मेरे टेलीग्राम चैनल को जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। आपको अगर आप बाई माई मास्टर इलेवन में खेलेंगे दोस्तों तो आप हंड्रेड परसेंट विन करेंगे, क्योंकि ये नया ऐप है और इसमें लो का लो कंपटीशन है दोस्तों। आप हंड्रेड परसेंट विन करते हैं, विन कर सकते हैं। अब तक आप जितने लॉसेस हुए वो हंड्रेड परसेंट कवर कर सकते हैं, क्योंकि माई मास्टर इलेवन में खेलेंगे तो आप हंड्रेड परसेंट विन करेंगे। माई मास्टर इलेवन का लिंक यही है दोस्तों, आप क्लिक करने से शो हो जाएगा, तुरंत डाउनलोड कर लेना। चलिए दोस्तों लेट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले डिफेंडर, डिफेंडर में देखा जाए तो मैंने सुनील कुमार को लूँगा और नीरज कुमार को और यश गुलिया को। मैंने तीन डिफेंडर को ले लिया हूं दोस्तों। उनका स्टैट्स के बारे में बात करें तो सुनील ने लास्ट मैच में एक टैकल किया था दोस्तों। लास्ट मैच में सुनील चला नहीं था दोस्तों, लेकिन एक सुनील एक इंपॉर्टेंट डिफेंडर दोस्तों पटना पायरेट्स के टीम के लिए। लास्ट मैच में सुनील ने अनसक्सेसफुल टैकल चार किया था दोस्तों, चार अनसक्सेसफुल टैकल किए थे दोस्तों। लास्ट मैच में सुनील फ्लॉप है दोस्तों, लेकिन सुनील एक इंपॉर्टेंट डिफेंडर है। और नीरज कुमार के बारे में बात करें तो नीरज कुमार ने लास्ट मैच में तीन टैकल किया था दोस्तों और एक सक्सेस अनसक्सेसफुल टैकल, एक ही अनसक्सेसफुल टैकल किया था दोस्तों। लास्ट मैच में नीरज ने कमाल का टैकल किया है दोस्तों, तीन टैकल किए थे लास्ट मैच में।
और एस गुलिया के बारे में बात करें जाए तो एस गुलिया ने लास्ट मैच में छः टैकल किए थे दोस्तों, कमाल का टैकल किया था दोस्तों। लास्ट मैच में गुलिया ने छः टैकल छः ट्राई किए थे दोस्तों और छः भी सक्सेस हुए थे गुलिया को। लास्ट मैच में ये जीरो अनसक्सेसफुल टैकल दोस्तों। लास्ट मैच में कमाल का टैकल किया था दोस्तों एस गुलिया ने, एक कमाल का डिफेंडर दोस्तों एस गुलिया। आप इन आपको ये ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं क्योंकि एस गुलिया कमाल का डिफेंडर हैं। मैंने डिफेंडर में तीन डिफेंडर को पिक कर लिया, उनका स्टैट्स भी बता दिया। अब ऑलराउंडर ऑलराउंडर में देखा जाए तो मैंने आर गुलिया को पिक करूंगा और एक ही ऑलराउंडर को पिक करूंगा दोस्तों। आर आर गुलिया के बारे में बात करें तो आर गुलिया ने लास्ट मैच में तीन राइट पॉइंट लिया था दोस्तों और चार बोनस पॉइंट। और अनसक्सेसफुल राइडर के बारे में बात करें तो अनसक्सेसफुल राइड लास्ट मैच में गुलिया ने दो किए थे दोस्तों और ये अनसक्सेसफुल टैकल एक किए थे। लास्ट मैच में तीन फ्लॉप थे दोस्तों, दो अनसक्सेसफुल राइड और एक अनसक्सेसफुल टैकल। लेकिन लास्ट मैच में गुलिया अच्छे खेले हैं दोस्तों, सात राइट पॉइंट लिए थे दोस्तों। लास्ट मैच में गुलिया ने कमाल का राइडिंग किया दोस्तों। पटना पायरेट्स का एक सेकंड राइडर दोस्तों गुलिया। और राइडर्स में देखा जाए तो राकेश को लूंगा और सचिन तंवर और मोनू को। इनका इन तीनों प्लेयर का स्टैट्स के बारे में बात करें तो राकेश ने लास्ट मैच में इतना अच्छा नहीं खेला दोस्तों, लेकिन राकेश गुजरात टीम जीतना है तो सब मैच राकेश के बारे में जीतना है दोस्तों। राकेश एक इंपॉर्टेंट राइडर है दोस्तों, इसी सीजन में डिब्यू मार के भी कमाल का खेल रहे हैं। राकेश ने लास्ट मैच में पाँच राइट पॉइंट लिया था दोस्तों और एक बोनस पॉइंट। लास्ट मैच में पूरा छः पॉइंट लिया था दोस्तों राकेश ने। लेकिन राकेश लास्ट मैच में पूरा अनसक्सेसफुल राइड के बारे में बात करें तो अनसक्सेसफुल राइड पाँच किए थे दोस्तों लास्ट मैच में राकेश ने। राकेश थोड़ा लास्ट मैच अच्छा चला नहीं है दोस्तों, लेकिन राकेश एक इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। और सचिन तंवर के बारे में बात करें तो सचिन तंवर ने लास्ट मैच में दस राइट पॉइंट लिया था दोस्तों और एक बोनस पॉइंट। लास्ट मैच में सचिन ने एक पूरा ग्यारह पॉइंट लिया था दोस्तों, एक दस राइट पॉइंट और एक बोनस। और अनसक्सेसफुल राइट के बारे में बात करें तो सचिन ने लास्ट मैच में दो अनसक्सेसफुल राइट किए थे दोस्तों और एक अनसक्सेसफुल टैकल। लास्ट मैच में सचिन तंवर एक बहुत अच्छा खेले हैं दोस्तों, पूरा ग्यारह राइट पॉइंट किए थे। एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों सचिन तंवर। और मोनू के बारे में बात करें तो मोनू ने लास्ट मैच में राइटिंग नहीं किया था दोस्तों, तीन टैकल पॉइंट किए थे दोस्तों लास्ट मैच में मोनू ने और एक अनसक्सेसफुल टैकल। लास्ट मैच में कमाल का टैकल किए हैं दोस्तों, एक राइडर हो के भी तीन टैकल करना सुपर है दोस्तों लास्ट मैच में मोनू ने। मेरा सात प्लेयर को पिक कर लिया, उनका स्टैट्स भी बता दिया। अब कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करा जाए तो मैंने कैप्टन में बनाऊंगा राकेश को और वाइस कैप्टन में सचिन तंवर को। दोस्तों एक बार मेरा टीम को देख लीजिए।
मैंने डिफेंडर में तीन डिफेंडर को पिक किया हूँ। एस गुलिया एस गुलिया के बारे में जानते हैं, लास्ट मैच में गुलिया ने छः टैकल पॉइंट किए हैं दोस्तों, कमाल का डिफेंस किए हैं दोस्तों लास्ट मैच में गुलिया ने। और सुनील के बारे में बात करें तो सुनील लास्ट मैच में इतना अच्छा चला नहीं दोस्तों, लेकिन इंपॉर्टेंट प्लेयर है। और नीरज, मैंने तो तीन डिफेंडर को पिक किया हूँ। अब ऑलराउंडर में देखा जाए तो मैंने एक ऑलराउंडर को लिया, रोहित गुलिया को। रोहित गुलिया ने भी लास्ट मैच में कमाल का राइडिंग किया है दोस्तों। और डिफेंडर में सॉरी राइडर्स में देखा जाए तो मैंने तीन राइडर्स को पिक किया, और राकेश, सचिन तावर और मोनू को। सचिन ने लास्ट मैच में ग्यारह पॉइंट लिए हैं दोस्तों। दोस्तों हमारा कोई फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको लाइनअप अनाउंस होने के बाद मेरे टेलीग्राम में मिलेगा, इसीलिए मेरे टेलीग्राम चैनल को जल्द से जल्द ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। जो आपको ये टीम दिखाई दे रहे हैं, आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, लेकिन small league head to head three spot, four spot और फाइव स्पॉट्स में आप हंड्रेड परसेंट विन होंगे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और लाल वाला घंटी को ज़रूर दबाना। Thank you.